ये बाबू भाईया के स्टाइलर बाबा गुली हमको पता चलिया कि तुम पढ़ने में तेज कैसे हो गए हाँ भाई सिंपल है वो सब्सक्राइटिकल से समझ करते हैं सिब किताब से रटाने मार देते हैं पिछले बार हम लोग अपने से दादा जी के रपास गये थे इस बार दादा ने हमें बुलाया है लगता है फिर से कुछ त्यारी करके रखे होंगे डादा जी आओ गुली और मुगली आज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूं बहुत ज़्यादा ओ माई गौड मजा आएगा क्यों दादा क्या बात है पिछले दिन हम लोग इंडिया के साइज और लोकेशन पढ़े थे ना आज हम इंडिया के तरह तरह के जमीन पहाड परवतों के बारे हम पढ़ेंगे ओ माई गौड अब तो मैं भी एक्साइटेड हो गया मैं भी मोगली देखो जैसे कि मैंने बताया था कि भारत एक बहुत बड़ा देश है हाँ दादा इंडिया तो साइज में सेवंत नमबर पे आता है हाँ भारत इतना बड़ा है तो इसकी जमीन तो एक जैसे नहीं होगी ना कहीं पर जमीन प्लेन होगी तो कहीं पर मॉन्टेंस होगी तो कहीं डेजर्ट यानि रगिस्तान होगा तो कहीं आइलेंड होगा हाँ दादा आपने तो सही कहा है एक जैसा जमीन तो नहीं होगा कहीं पहार तो कहीं डेजर्ट तो कहीं आइलेंड होगा तो देखो दोस् पाकिस्तान भूटान और चाइना तो अभी आंग लोग इंडिया में जो हिमालियन मॉंटेन उसको पढ़ेंगे ओ हिमालिया तो बहुत बड़ा मॉंटेन है दादाजी हां देखो एंडिया के दो रिभर्स इंदस और बरंपूतरा के बीच में हैं और यह पहाड का लंबाई लगभग 2400 किलोमीटर है बहुत बड़ा है जानता हूं तो देखो इसकी चोड़ाईना 400 किलोमीटर कास्मीर के तरफ से और 150 किलोमीटर अनुराचल परदेश की तरफ से ओ दादाजी बहुत बड़ा पहाड है घुमने जाओंगे इसके आसपास मैं हां इसके आसपास जाओ हो देखो कंफ्योज मत हो ना कि हिमालियन मोंटन क diagnosis है हिमालियन मोंटलिया इंगे जो की दुनिया का सबसे बड़ा पर्वत है उसके अब से वाध कंचन जूँगा जो कि हमारे भारत में है आगे देखके जो कुछ बगल में दे दिया हूं और यह सब पहाड़ें की एक इंडिया है अच्छा चलो बताओ ये क्या है ओ पहाड सोच रहे हो ना पहाड तो है लेकिने कौन सा पहाड है ये भी बता दो चलो मैं ही बता देता हूं ये हिमालियन मौन्टेन है ठीक है ना अब ये पहाड को थिरी पार्ट में डिवाइड करते हैं जो पार्ट सबसे उ इननर हिमालियस या हिमादरी कहते हैं इसकी हाइट की बात की जाए तो ये लगवग 6,000 मिटर यानी 6 किलो मिटर की है और यहाँ पार्ट गरनाइट मेटरियल से बना होता है और सबसे मजय की बात यह हिमादरी हमेसा स्टू यानि बर्ब से हमेसा गिरा ओवा रहता धका अब इसकी नीचे थोड़ा आते हैं यह जो सेकेंड अला पाठ है ना बीच अला इसको हम लग हिमाचल या लेसर हिमालियास कहते हैं इसका उचाही लगवक 3700 मिटर से 4500 मिटर की बीच है इसके अंदर वैली अफ कास्मीर और हिमाचल परदेश के ना कांगरा और कुलू वैली है अब आते हैं भैवास सबसे नीचे वाला पाठ को इसको हम लोग शिवालिक कहते हैं इसको लंबाई लगवक 900 मिटर से 1100 मिटर के बीच राता है यह जो शिवाली खाना यह नदी के रेत यानी जो सेंडिमेंट राता है उससे बना होता है और हाँ देखो हिमाचल रसी वा जाओगे ना लेलो लेलो क्या सोचरे जल्दी स्किंशोट लेलो इतना पड़ेंगे तुम एक दू साल में लोग आई है साइपियस बन जाएंगे ना दादा जी साही बोल रहे है वनोगे तुम लोग देश का फ्यूचर बनोगे बहुत ज्यादा खमा होगे क्या कर रहे हो बाटते हैं अरे जो बाटेंगे हम लोग नदी के हिसाब से बाटेंगे मतलब नदी के मदद लेके बाटेंगे देखो समझ आओगे थोड़ा देल में अभी मैंने बताया था कि हिमालियस मॉंटेन इंदस और ब्रहंपुत्रा रिभर्स के बीच में तो जो हिमालियन पाट इंदस और 17 रिभर के बीच में है ना उसको हम लोग पंजाब हिमालियस कहते हैं इसको हम लोग कस्मीर और हिमाचल हिमालिया भी कह सकते हैं अब देखो जो हिमालियन पाट 17 रिभर और काली रिभर के बीच में है ना उसको कुमाओ हिमालिया कहते हैं और जो पाट काली सबसे लास्ट में हम लोग आता है क्या इस्ट की तरफ ब्रंपुत्रा रिभर्स इसको ने बाटेंगे इसको छोड़ दो हाँ यह जो हिमालियस मौंटे ना इधर इधर वेस्टन सेट्स आ तो सही राइस्ट की तरफ लेकिन इस्ट की तरफ आते आते यह अचानक सार्पली मु जो हिल्स है वादा नदी के हेल्प से आप लोग बाठ दियें यह बाबु भाईया के स्टाइलर बाबा देखो यह जो एलो कलर का दीकर आना यह नौर्दन प्लेन इसको फिर से ना हम लोग ठीरी पार्ट में डिभाड़ देते हैं कंफ्यूज मत हो ना धिरे धिरे समझो लोग पंजाब प्लेन लेंट यह इनृफ North से बना है इसको ब्रहँपत्र नःते हैं रिवर मेंने बताता है इतलि में श्कीनड यह बना है क्योंकि ही दया खिए पार्ट के हिसाब जो सबसे नीचे वाला जो मॉंटेन रहेगा उसको खादर बोलेंगे लोड मतलब इतना यादों को उतने कर लेना मैं थोड़ा थोड़ा बता जता हूं और देखो जो बाबर वाला एरिया है ना वह 6-12 किलोमेटर तक चोड़ा है जिसमें बहुत तरह के स्टोंस पाया जाते ह रहते हैं ठीक पेबल और तिराय वाले एरिया में बहुत जादा ही घना फोरेस्ट जिसको साल फोरेस्ट भी कहा जाता है और जो भांगार वाला रीजन उसमें एल विलियम स्वाइल रहता है ठीक इसको याद कर लेना और लास्ट वाला जो खादर रीजन है ना बहुत अच अच्छा बाई क्यों अच्छा क्योंकि खेती किलिस का जमीन बहुत जादा फाइट आलिया बहुत अच्छा खेती हो सकता है लगता भारत का सारा चीज इसी चप्टर में डाल दिया गया है देख लो कुछ कुछ तो याद रहेगा ना फिर से देख लेना याद हो जाएगा हां सबसे पहले इसको देखते देखते ना फिर से जो देखेंगा नोर्स बना लेना याद हो जाएगा हां को लिए सही तो बोल गया है अब थोड़े इंट्रेस्टिंग और समझने वाला कॉंशेब्ड बताता हूं तुम लोगों को ठीक है देखो प्लेटू कि इसको कहते ह लेकिन यह वाला जो जमीन है उपर वाला यह थोड़ा उठावा जमीन रहता ना उसी को मुझे प्लेटू कहते हैं अब देखते पेनिसूला किसको कहते हैं देखो ऐसी कोई भी जमीन जो तीनो साइट से ना पानी से घिराओ ठीक है थिरी साइट से और जो चौता तराफ है शत शाट से पाने जमीन हो तो फृषव इसने पनौन पलेटू कहेंगे थिक है प्लेटू आप ब देखो जक्रीं इसंक के 20% किर निकलती है कि मत रीभर करते हैं और अर अन्रमदा री तर्म स्यवं नौहलेय कंतर्गों wnpack काते हैं और यह नर्वदा रिवर्स के सौथ साइड में है ना मतलब नीचे अलाब तुम लोग देख सकते हो इसको हम लोग क्या बोलते हैं डेकन प्लेटू कहते हैं असानी समझ गये अब थोड़ा रेगिस्तान को भी हम लोग देख लेते हैं यह है अरावली हिल्स इसके वे आप इसके अब कंफ्यूल मत हो अधी बारिश हो गया जमी इनसाम लोग इसकेल से ना पेंगे ना ते सिर्फ 15 सेंटिमेटर ही उचाएगा इसका पाने का लिए जो वह हैइट यहां पर एक ही मात्रह न दी उसको हम लोग क्या बोलते हैं ना अच्छा नाम है ना गुली हाँ देखो समूद के आगल बागल वाले एरिया को हम लोग कोस्ट बोलते हैं मतलब कोश्टन प्लैन भी बोल सकते हो समझ सकते हो यह फिगर को यह जो कोश्टन प्लैन वेस्ट साइड में ना उसको वेस्टन कोश्ट करते हैं सिंपल सबाव और जो इस्ट साइड में हम लोग इ उसके क्या बोलेगे ऊखंच। तो दोस्त आधी आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल सुस्क्राइब करके आप मुझे मुझे मोटिवेट कर सकते हैं ताकि मैं ऐसे भी वीडियो लाते रहूं और आप ऐसे ही पढ़ते रहें और हां दोस्त इस विडियो कोो ना लाइक करने चैनल सिस्क्राइ में है और दूसरा क्या अंडमान निकोबार आईलेंड जो की बेव बंगाल में है आईलेंड मतले वहीं न दादा एक ऐसा जमीन जो की चारों तरफ से पाने से गीरा हो आगोले सही है तो देखो जो लक्षी दीप आईलेंड है न वो 32 स्क्वार किलोमीटर को उसका पूरा एर किजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाए हिन्द